हलो फ्रेंड वेल्कम टू ये टिटर ये लोड़ो प्रेंड फ्रेंड समलोग सिविक्स का बीस्वा पार देखेंगे जो आपके जिए सी प्रक्टर परिक्षा के लिए कापी इमात पॉड़ होगा इसके पहले का सभी पार प्ले लिस्ट में जाकर के देख सके हैं जो आपके कोशन को सुरू करते हैं पहला कोशन है राजनीत विज्ञान का उद्भाव हुआ है तो राजनीत विज्ञान का उद्भाव किस से हुआ है तो यहाँ पर यह आपसन सही हुआएगा दर्संसास से ठीक है दर्संसास्तर जो है सभी समाजिक विज्ञानों का जनग होने का सिर अगला कोई जहाए शक्ति की रूप में सबसे पहले किस ने किया सक्ति की रूप में पूचा है, तो उसा ही उत्रह जाएगा, आपकर नमर बी मैट के लिए ठीक है, राज्य की परिभाषा शक्ति की रूप में शबशी पहले मैट के लिए याटी थी और वीश плохо है के आर्म में प्रशिद्ध जर्मन समाज बैग्यानिक मैक्स वेबर ने राज जी के सामाज समाज बैग्यानिक परिवासा की बात कहे थी ठीक है तो यहां पे सक्ति के रूप में पूचा है तो भी आपसन आपका सही हो जाएगा अगला कुशन है राज जी को ट्रेश्ट की संग्या किस ने दे थी तो यहां पे सही तरह होएगा आपका आप्शन नमबर टी जान लाग ने ठीक है जानलाग जो है सामाजीक अनुबंधन का सिधान दासता का पटता नया हो करके जो है सुतन्ता का अधिकार पत्र माना था और उसने ही राज जी को ट्रेश्ट की संग्या दिया था टेश्ट का ताद्पर इमाना था, संभवते की अंतर किये गए, अनु बंध को मानना, वही टेश्ट कहना था तो यहाँ पर आपचर नम्र टी आपका सौह हो जाएगा अगला केस्चिन है रूसो का समान इच्छा का लक्ष क्या था रूसों की सामान इच्छा का लक्ष क्या था तो समदाइका कल्यार ठीके सी आपसन करेक्ट हो जाएगा रूसों की सामान इच्छा का लक्ष समदाइका कल्यार था यह एक ऐसी बिक्ति की इच्छा हो सकती है या अनेक बिक्तियों के इच्छा का योग हो सकता है ऐसा इन्होंने बताया था तो यहाँ पे सही आप सनापका सही हो जाएगा अगला कोचिन है राज्य की उत्पत्ती के एतिहासिक सिध्धान्त में कुल कितने प्रमुक्तत्मों को सामिल किया गया है तो कुल छे प्रमुक्तत्मों को सामिल किया गया है जिसमें पहला है आपका रक्त संबन्त, दूसरा है मनुष्य की सभाविक समाजिक प्रविर्तियां, तीसरा पर था धर्म, चोथे पर था आपका युद्ध, पांचवे पर था आर्थिक गत्विधियां, और छठमा पर था राजनीतिक चेतना, ठीक है? यही जो है राज्य की उत्पत्ती के एतिहासिक सिध्धान्त के कुल छे तत्तों माने जाते थे, तो यहाँ पर यह आपसना आपका सही हो जाएगा, अगला कोशन है किसने कहा, राज्य के निर्माड के सभी तत्तों की तह में, जिनमें रक्त संबन्त वे धर में भी सामिल है, यह किसने कहा था, तो यह गिलक्राइश्ट महोदे का कफन था, ठीक है, यहाँ पर यह आपसना आपका करक्थ जाएगा, राज्य के उत्पत्त की जो एतिहासिक सिध्धान्त में छे प्रमुख माने जाते थे, उसमें गिलक्राइश्ट ने उसकी तह में धर्म भी सामिल किय था, और रक्त संबंद को भी सामिल किया था, यही उन्होंने राजनेती केत्रा की सबसे प्रमुख तत्म माना था, गिलक्राइश्ट ने, तो यहाँ पर यह आपसना आपका सही हो जाएगा, अगला कोशन है, बाहे संप्रभता की अधारा, सत्रहवी सताब्दी में किसके द दौरा प्रस्थुत किया गया, तो यह है योगो ग्रोसियस के दौराण, यह आपसन करेक्ट हो जाएगा, बाहे संप्रभता की अधारणा जो है, सत्रहवी सताब्दी में, योगो ग्रोसियस दौरा जो है, यह दिया गया था, और इनके अनसार यह बताया गया था, कि कोई भी प्रमुख राज्य अपनी विदेश नीत के निधारण, अन्य राज्यों से मैत्री संबंद, लेन देन या युद्ध हेती पूर्थे स्वतन तो होता है, तो यहाँ पेटी यह आपसन आपका करेक्ट जाएगा, अगला क्वेशन है, संप्रभता के कानोनी सिध्धान के बडन किया गया है, तो कुल 5 इसके पीसे स्थाय पताई जाती है, ठीक है, पहला है पोड़ता, दूसरा है आपका सारभोमिक्ता, तीसरा है आपका अधेयता, चौथा है आपका अस्थायत ठीक है और पांचवा है इसमें आपका अविभाज्यता ठीक है अविभाज्यता ये जो है आपके संप्रवता के कानिनी सिध्धान के अंतरकर जो है संप्रवता की विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अगला है निम्न में से संप्रवता की विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् पाइत्व, पाचवा है, आप्रतक करियता, छठा है, अनन्यता, और सातवा है आपका अभिभाज्यता, तो संप्रभता के मुख्य रुख से खुल, साथ बिसे साय बताई जाती हैं, तो जिनमें ये तीनों आपका सामिर हैं, तो यहां पे डिया अपसन आपका सही हो जाएगा अगला कोशिन है, किसने कहा संप्रभता राज्य का ब्यक्तित्व और उसकी आत्मा है, तो यह कहा था गार्णर ने, यहां पे भी आपसन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, संप्रभता राज्य का ब्यक्तित्व और उसका आत्मा है, जिस प्रकार मनुश्य का ब्यक्तित्व नहीं दे सकता उसी प्रकार राज की संप्रवता भी किसी अन्य को नहीं दी जा सकती चाहता गार्णर ने तो यहाँ पेटी भी आपसनापका सही हो जाएगा कि अगला कॉशन है कि इसका मानना था कि न्याय को नय तिक्ता से अलग नहीं किया जा सकता तो ये कौन से बैज्ञानिक मानते थे कौन से दार्षनिक मानते थे इसको तो ये यूनानी दार्षनिकों का कतन था ठीक है यूनानी दार्षनिकों ने नयायकों नहतिक पहलो पर बल दिया था और यूनानी दार्षनिकों ने माना कि नयायकों नहतिकता से अलग नहीं की आज प्राप्ति राज्य में ही संभव है किसका मानना है अधिकारों का प्राप्ति जो है राज्य में ही संभव है किसका मानना है अधिकारों का प्राप्ति जो है राज्य में ही संभव है यह माननेता किसका है तो यह आधर स्वादियों का माननेता है ठीक है अधिकारों का प्राप दर्थवादी बिचारक थे इन्होंने राज्य को सरवोर संसा मानते हुए मनुष्य के लिए सुभावी कवरावस्यक मानते हैं तो यहाँ पेड़ी यह आप सनापका करेक्ठ जाएगा अगला कोचन है गांधी जी थे तो गांधी जी कैशे थे गांधी जी दर्षनिक राजक्तावादी थे ठेक है गांधी जी फासिवादी राजक्तावादी नहीं थे बलकि वो क्या थे टालस्टाय की भादी एक दारसनिक राजयक्तावादी थे और उनकी मानेता थी कि अहिंसा पर अधारित नवीन सामाजिक व्योस्ता में एक केंद्रिकित और बाद्यकारी राज्य के लिए कोई अस्थान नहीं होगा तो यहाँ पे आफसर नमबर ए आपका सही हो जाएगा ठीक है फासी बाद जो है अंतराश्टीता इवंग सांती का विरोधी है यह अंतराश्टी कानूनों में निष्ठा नहीं रखता है फासी बाद ठीक है यह अंतराश्टी कानूनों में जो है निष्ठा नहीं रखता है तो यहाँ पे आपसर नमबर सी आपका सही हो जाएगा अगला कोशन है हस्तक्षेप या यदमात्यम की नीति का संबंद किस्से है यह आप लोग जान लीजिए इसका संबंद जो है उदारबाद से है ठीक है अधरबाद की और भी बहुत सारी मानिता है जिसमें अधरबाद की नीति जो है प्रवक्त माने जाती है तो यहाँ पर डिया अपसन आपका करेक्ट हो जाएगा अगला है यह वो लियू सनरी सोसलिज में विकासात्मक समाजवात पुस्तक के लिखा कौन है इस पुस्तक के लिखा कौन है ते इस पुस्तक के लिखा करें एडवर्ड वर्नस्टीन डी आपसन सही हो जाएगा एडवर्ड वर्नस्टीन जो है इसकी पुस्तक थी इसके माध्यम से इन्हों ने बताया था कि मार्स जैसा की बताता है कि पुजीबाद के समाज दो बर्गों में बढ़ जाएगा और सर्वहारा बर्ग एक करांदी के माध्यम से पुजीबाद का समोल नेफ्ट कर देगा ऐसा नहीं है बलकि यह बर्ग भेद वर्तमान में कम हो रहा है इन्हीं सब भी बातों का इसमें जुक कर किया था तो यहां पेटी यह अपसन आपका सही हो जाएगा अगला कोशन है किसने कहा जनतंत्र का अर्थ बर्ग सासन का अंत करना है एक बर्ग के बदरे दूसरे बर्ग का सासन अस्थाफित करना नहीं तो यह किसने कहा था तो यह बताया था एडवर्ड वर्ण टीन नहीं ठेक है तो यहाँ पे टी आपसन करक्ष जाएगा इन्हों ने बताया था कि जनतंत्र का अर्थ बर्ग सासन का अंत करना है एक बर्ग के बदले दूसरे बर्ग का सासन स्थाफित करना नहीं है तो यहाँ पे आफसन नम्बर डी आपका सही हो जाएगा अगला कोशन है किसने कहा समाजवाद मनुष्य की शमानता तथा न्यायपूर्ण समाजिक व्यवस्था के अर्थ में एक प्रगत्सील तर्शन है तथा कारेकरम है तो यह कहा था समाजवाद मनुष्य की शमानता तथा न्यायपूर्ण समाजिक व्यवस्था के अर्थ में एक प्रगत्सील दर्शन तथा कारेकरम है तो यहाँ पे आफसन नम्बर डी आपका सही हो जाएगा अगला कोशन है सम्भिधानवाद का जनक किसको का जाता है तो सम्भिधानवाद का जनक जो है वो अरस्तु है यहाँ पे भी आफसन करेक्ट हो जाएगा ठीक है अरस्तु के एक मातपोन पुस्तक है पालिटिक्स इसको भी याद रखिएगा यहां पे भी आपसंसा ही हो जाएगा अगला कोशन है सिविल गौवर्नमेंट के पुस्तक के लिखा कौन है सिविल गौवर्नमेंट के पुस्तक के लिखा कौन है तो यह है जानलॉक यहां पे भी आपसंसा करेक्ट हो जाएगा जानलाफ ने जो सिविल गौर्वर्नमेंट नामक पुस्तक की रचना की थी उसमें उन्होंने प्रेटेन के एक बिधी सास्थ्री ब्लैक स्टोन ने भी जो है ज़क्ती के प्रिथकरण के सिधान का बाद में जो है विस्तार से विवेजन किया था तो इसी पुस्तक के माध्यम से किया था तो यहां पे भी आपसना आपका करक्ठ जाएगा अगला कोशिन है परिसीमन आयोग का अध्यक्ष होता है तो परिसीमन आयोग का अध्यक्ष कौन होता है तो मुख्य चुनाओं आयोग तो होता है परिसीमन आयोग का अध्यक्ष ठीक है और परिसीमन आयोग की विवर्षा की की है अनुछेद 82 में ठीक है आप लोगों को बता परिशीमन आयोग का बरतमान में अध्यक्ष कौन है ठेक है तो यहां पर आपका आपसर नंबर एस हो जाएगा कि मुख्य चुराव आयोग पर ही योपर है परिशीमन आयोग का अध्यक्ष होता है अगला कोशिन है यह एमिनेस्टी इंटरनेशनल एक गयर सरकारी संगठन है इसकी अस्थापना की गई थी की थी मतलब किसी ने की थी यह पूचा है प्रशन में तो यह पीटर बेंसन ने किया था ठेक है एमिनेस्टी इंटरनेशनल एक गयर सरकारी संगठन है जो मानवा दिकार संबदी मामलो को देखा है और पीटर बेंसन ने जो है जुलाई 1961 में लंदन में इसकी अस्थापना की थी ठीक है और इस विश्वापी संगठन का मुख्यालय जो है वो लंदन में ही है ठीक है तो यहाँ पे भी आप्सन करेक्ट हो जाएगा अगला कोईशन है ब्रिक्स देशों में दच्छेड अफ्रिका समलित हुआ था तो यह हुआ था दिसंबर 2010 में ठीक है ब्रिक्स ब्राजील रूस भारत और चिन ने मिलकल के जो है बी आर आई सी ब्रिक यह स्थापना 2009 में किया था ठीक है जिसका उदेश से बैस्षिक भित की संस्थाव में सुधार करना था और दिसंबर 2010 में जो है साउथ अफ्रिका इसमें मतलब दच्छेड अफ्रिका इसमें सामिल हो गया तिसलिए इसका सी यस बढ़ गया था तो पूरा नाम हो गया था ब्रिक से ठीक है पहले इसका नाम ब्रिक था यस बाद में जो है कि इस बाद में पूरजिकल दो गया तो यह होता है आपका पर्थेक 3 बर्स पर यहां पे डिया आफ्षम करेक्ट हो जाएगा आर्थिक ये वंग समाजींग परिश्द संग्तराश्ट की 6 परधान अंगों में से एकमाना जाता है और संग्तराश्ट की 6 परधान अंगों में आम सभा सुरक्षा परिषद सचिवाले टेश्डेशि परिशद तथांता राष्टि न्याले को सामिल कि आ गया है और आर्थी के वन सामाजिक परिशद में कुल कितने सतस्य हैं तो कुल इसमें जो है शवन सतस्य हैं और इनका चुनाव जो है प्रतेक तीन बर्स पर आम सभा के द्वारा किया जाता है ठीक है आम सभा के द्वारा प्रतेक तीन बर्स पर इनका चुनाव किया जाता है अगला है भारत में संघी न्यालाई की अस्थापना कब की गई थी तो भारत में संघी न्यालाई की अस्थापना जो है एक अक्तूबर 1937 को हुआ था ठीक है यहां पेटी भी आप्शन करेक्ट हो जाएगा और इसकी प्रमुक जो न्याधीस थे वो सर मौरिस गुएर ठीक है सर मौरिस गुएर इसके प्रथम जो है न्याधीस थे और इसके अस्थापना एक अक्तूबर 1937 को हुई थे अगला है यदि भारत में बित्ती आपाद अनुशे 360 लगता है तो उसका कलाबद यानि समय कितने महिनों को होगा कितने महिनों तक बित्ती आपाद लगा जा सकता है तो वो दो महिने तक ठीक है अनुशे 360 द्वारा जारी की गई गुषना की कलाबद जो है दो महिने की दो महीने की समापति पर प्रवर्थत नहीं रहेगी, इसमें कोई संसोधन नहीं किया जाएगा, तो यहाँ पर आप्सन नमबर A आपका सई हो जाएगा, अगला कोशन है राज्य सूची में प्रविष्टियों की संख्या कितनी है राज्य सूची में प्रविष्टियों की संख्या कितनी है तो राज्य सूची में प्रविष्टियों की संख्या छाचट है ठीक है और संग सूची में कितना है संग सूची में 97 है संग सूची में 97 है और समौरती सूची में 47 है राजी सूची में छाचट है और संग सूची में 97 प्रविष्थियों की संख्या है तो तीनों को आप लोग याद रखेगा यहाँ पर सिह आपसन करेक्ट हो जाएगा अगला है निम्न में से समोरती सूची का बिसे है समोरती सूची का कौन सा इसमें है लोग बीमा लोग स्वास्त है कांजी हाउस बन तो कौन सा है समोरती सूची का बिसे तो जो बन है वो समोरती सूची का बिसे है ठेक है इसमें समोरती सूची में आता है विवा विवा विच् बीमा जो है बीमा ये संग सोची का विसे है ठीक है तो यहां पे समौर्थी सूची पूछा है तो यहां पर ठीक आपसन आपका सही हो जाएगा अगला कोशिन है लोग लेखा समिति का कारेकाल कितने वर्सका होता है तो लोग लेखा समिति का कारेकाल जो है एक वर्सका होता है ठीक है यहां पर यह आपसन सही हो जाएगा लोग लेखा समीति में कुल 15 सभा से होते हैं और 22 सभा से होते हैं और इसका कारेकाल जो है एक वर्स का पुता है अगला कोशिन है भारत के संभिधान के किस अनुश्यद के अंतरगत न्याइक पुन राविलोकन का प्रावधान किया गया है तो यह है अनुश्यद 13 यहां शनापका सही हो जाएगा भारत की संभिधान के अनुश्यद 13 यो संभिधान अमेरिका के अंविलोकन से प्रावधान प्रेयत है यहां पेड़ी आप सनापका करेक्ट हो जाएगा